आज के इस वीडियो में हम जानेंगे मुझे परेशान मत करो का इंग्लिश मीनिंग क्या होता है। मुझे परेशान मत करो का इंग्लिश मीनिंग होता है do not bother me. आइए इसे हम एग्जाम्पल से समझते हैं। Example, please do not bother me, otherwise I will file a complaint. यहाँ do not bother me का मतलब है मुझे परेशान मत करो। उदाहरण, कृपया मुझे परेशान मत करो, अन्यथा मैं शिकायत दर्ज कराऊंगा।